Hi everybody, welcome back to another video. आज इस वीडियो में हम बहुत ही खास टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं। kaggle जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है उसके बारे में हम बात करेंगे। अगर आप एक डेटा साइंटिस्ट बनना चाहते हो या फिर data science सीखना चाहते हो या फिर आप machine learning, deep learning, इन सब रिलेटेड सब्जेक्ट्स में आप नॉलेज गेन करना चाहते हो और अगर आपको kaggle के बारे में नहीं पता है तो I guess you are in a wrong direction, क्योंकि अगर आप data science में आना चाहते हो और अगर आपको kaggle के बारे में नहीं पता है तो ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप पढ़ सकते हो, जहां पे आप डिफरेंट डेटा सेट्स वगैरह डाउनलोड कर सकते हो, अपने machine learning मॉडल को ट्रेन कर सकते हो जीपीयूज पे, या फिर आप ऑनलाइन कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकते हो, पैसे जीत सकते हो, साथ में ही आप बहुत ही अच्छा यहाँ से जॉब भी पा सकते हो। तो गाइज मेरा नाम है कैस, आप देख रहे हो the engineer guy YouTube channel. Guys हमारे 25,000 सब्सक्राइबर होने वाले हैं, आप लोग को बहुत बहुत thank you, आप लोग के सपोर्ट से ही ये पॉसिबल हो रहा है। तो गाइज ऐसे ही आप मुझे सपोर्ट करते रहो, मैं और भी अच्छी वीडियोस लाने की कोशिश करूंगा। तो गाइज चलो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये जो प्लेटफॉर्म है kaggle, वो डेटा साइंटिस्ट्स के लिए ही बनाया गया है। यहाँ पे आप ऑनलाइन जो कॉम्पिटिशन्स हैं वहां पे पार्टिसिपेट कर सकते हो, यहाँ पे आप पढ़ाई कर सकते हो, अपने जो पीयर ग्रुप्स हैं उनके साथ डिस्कशन कर सकते हो। बहुत सारे यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो हम वन बाय वन सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप kaggle के बारे में जानते हो तो भी वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि मैं बताऊंगा इसमें कि कैसे आप kaggle का फुल यूज कर सकते हो अपने स्किल्स को डेवलप करने के लिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कॉम्पिटिट जो ऑप्शन है उसके बारे में। उससे पहले मैं आप लोग को बता दूं, यहाँ पे आप अपना अकाउंट बना सकते हो, डायरेक्ट गूगल से रजिस्टर कर सकते हो या फिर आप कोई भी अपना ईमेल आईडी यूज करके यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लॉगिन कर ले रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने अपना अकाउंट लॉगिन कर लिया। दो साल पहले मैंने ज्वाइन किया था, जब जैसे ही मैंने फर्स्ट ईयर में मैंने जाना data science क्या है, kaggle वगैरह के बारे में मैंने जाना, तो मैंने इसको ज्वाइन कर लिया। और यहाँ पे देख सकते हो मैंने titanic वाले में पार्टिसिपेट भी किया था। ये सारे मेरे नोटबुक्स हैं और यहाँ पे देख सकते हो जॉब्स के बारे में भी यहाँ पे होता है, सब कुछ हम बात करेंगे। आप वीडियो को बस लास्ट तक देखना। अब हम बात करने वाले हैं सबसे पहले कॉम्पिटिट के बारे में, यानी यहाँ पे कॉम्पिटिशन्स कैसे होते हैं तो उसके बारे में देख लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पे जो कॉम्पिटिशन्स होते हैं data science से रिलेटेड होते हैं, data science के फील्ड में होते हैं। जैसे आपने हैकर अर्थ के बारे में सुना होगा, वहाँ पे जो कॉम्पिटिटिव कोडिंग्स होते हैं उससे रिलेटेड होते हैं। लेकिन यहाँ पे जो होते हैं कॉम्पिटिशन्स वो data science से रिलेटेड होते हैं। आपको यहाँ पे machine learning मॉडल्स वगैरह बनाने होते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हो जो एक्टिव कंपटीशंस हैं उसमें बहुत ही अच्छी खासी प्राइस होती है। अगर यहाँ पे आप कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हो, इसमें अगर जीतते हो तो देख सकते हो फिफ्टी थाउजेंड डॉलर तक, मतलब आप सोच सकते हो कितने ज़्यादा पैसे हैं। तो ऐसा नहीं है कि इसमें कोई भी पार्टिसिपेट करके जीत सकता है। यहाँ पे पार्टिसिपेट करने के लिए आपके पास बहुत ही अच्छा स्किल होना चाहिए। और यहाँ पे जो कंपनीज होती हैं वो भी बहुत अच्छी अच्छी कंपनीज अपने जो प्रॉब्लम्स होते हैं यहाँ पे दे देती हैं कंपटीशन के रूप में। जैसे यहाँ पे देख सकते हो वॉलमार्ट का, यहाँ पे जो वॉलमार्ट कंपनी है उसका कंपटीशन है, या फिर जो भी यहाँ पे क्वेश्चंस होंगे वो किसी ना किसी कंपनी के द्वारा ही होंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो ये सारे नॉलेज के लिए हैं। और ऊपर यहाँ पे इतने सारे जो कंपटीशन हैं उसमें अगर आप पार्टिसिपेट करते हो, अगर आप जीतते हो तो आपको पैसा भी मिल जाएगा। तो ये हो गया कंपटीशन का पार्ट। लेट सपोज आप कोई machine learning मॉडल तैयार कर रहे हो या फिर machine learning मॉडल पे काम कर रहे हो, उसके लिए आपको डेटा सेट चाहिए, आपके पास कोई प्रॉब्लम स्टेटमेंट है उसके लिए आपको डेटा सेट चाहिए। तो kaggle पे बहुत सारा डेटा सेट अवेलेबल है, यहाँ से आप डेटा सेट लेके या फिर आप डेटा विजुअलाइजेशन सीखना चाहते हो, एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस करना चाहते हो, तो यहाँ से आप डेटा सेट्स वगैरह डाउनलोड कर सकते हो। बिल्कुल फ्री में होते हैं डेटा सेट, आपको एक भी रुपये नहीं देना। बस यहाँ पे आपको सर्च करना है, यहाँ से आप सर्च कर सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो forty two thousand two hundred forty four data sets यहाँ पे अवेलेबल हैं जो कि बिल्कुल फ्री में है। साथ में आप यहाँ पे डेटा सेट्स वगैरह अपलोड भी कर सकते हो, तो आप अपलोड भी कर सकते हो और साथ में ही आप डेटा सेट्स वगैरह डाउनलोड भी कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे डेटा सेट्स अवेलेबल हैं, इनको आप लेकर आप कोई machine learning मॉडल पे काम कर सकते हो या फिर लर्न कर सकते हो। अब हम बात करते हैं नोटबुक्स के बारे में। नोटबुक्स क्या होते हैं और इनको यूज कैसे करना चाहिए। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट में से जो सेकंड पार्ट है वो होता है नोटबुक। एक और पार्ट है जो फर्स्ट है जिसके बारे में मैं बताऊंगा, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे kaggle पे। तो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर जो इसका kaggle का मैं बोलना चाहूंगा या फर्स्ट इंपॉर्टेंट आप बोल सकते हो इसको, नोटबुक्स के बारे में। तो ये नोटबुक्स होते हैं जैसे कि मान लो आप कोई बुक पढ़ के किसी नॉलेज को गेन करते हो, जैसे मान लो आपको फिजिक्स में मोशन के बारे में पढ़ना है तो आपने एक बुक पढ़ी, बुक यानी एक चैप्टर, एक आपने बुकलेट पढ़ा मोशन के बारे में, उसके बारे में आपने सब कुछ फॉर्मूलाज वगैरह क्वेश्चंस वगैरह उसमें सब कुछ पढ़ लिया। वैसे ही होते हैं नोटबुक्स। जैसे मान लो आपको ईडीए का नोटबुक, जैसे एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस होता है, ईडीए अगर आपको सर्च करना है, जैसे ईडीए मॉडल्स या ईडीए टू प्रेडिक्ट, ऐसे करके आप एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस अगर आपको करना है तो यहाँ से सर्च कर सकते हो और इसके बहुत सारे नोटबुक्स आपके सामने आ जाएंगे। बहुत सारे नोटबुक्स यानी छोटे छोटे बुक्स आ जाएंगे। जैसे देख सकते हो यहाँ पे एक नोटबुक ओपन हो गया। अब क्या इसको हम कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे एक क्वेश्चन होगा, उसको सॉल्व किया गया होगा और उसके लिए एक नोटबुक बना होगा। जैसे पहला जो क्वेश्चन यहाँ पे सबसे बेसिक क्वेश्चन जो माना जाता है kaggle पे, वो titanic का machine learning मॉडल जो हम डिजास्टर के लिए बनाते हैं प्रेडिक्ट करने के लिए, उसका नोटबुक यहाँ पे है। तो वहां पे ये इस नोटबुक को आप क्या कर सकते हो, लाइन बाय लाइन पढ़ सकते हो। पढ़ के आप समझ सकते हो कि कैसे हमें अप्रोच करना चाहिए क्वेश्चंस के लिए या फिर कैसे हमें एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस करना चाहिए। आप इसमें से पढ़ के समझ भी सकते हो, अपना एक स्किल आप इन्हांस भी कर सकते हो। तो इस नोटबुक में देख सकते हो यहाँ पे थोड़े थोड़े कोड्स लिखे गए हैं, फिर उनको समझाने के लिए यहाँ पे नोटबुक्स में यहाँ पे उसको एक्सप्लेन भी किया गया है। तो ऐसे क्या नोटबुक आप पढ़ के बहुत अच्छे से समझ सकते हो। बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर हमें तो ऑनलाइन videos देख के ज्यादा समझ में आते हैं, लेकिन यार ये जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि आप अगर नोटबुक kaggle का पढ़ते हो, किसी भी आप देखो जैसे मान लो के एन एन का आपको नोटबुक पढ़ना है तो यहाँ से के एन एन सर्च करो, के नियरेस्ट नेबर, और आपको यहाँ पे के एन एन के बहुत सारे नोटबुक्स मिल जाएंगे, बहुत सारे प्रॉब्लम्स जो के एन एन पे सॉल्व किए गए हैं, जैसे डिसीजन ट्री एंड कैनन पे देखो नोटबुक मिल गया। इसको क्या कर सकते हो, सिंपल आप पढ़ सकते हो, पढ़ के इसको बहुत ही अच्छे से आप समझ लोगे। यहाँ पे इसको इंप्लीमेंट भी कर सकते हो, देख सकते हो ये नोटबुक इसमें कैनन वगैरह इंप्लीमेंट हुआ होगा, डिसीजन ट्री वगैरह इंप्लीमेंट किया होगा। तो इसको आप यहाँ पे ऐसा नहीं कि केवल कैनन समझाया गया, कैनन आपको इंप्लीमेंट किया गया किसी क्वेश्चन पे, तो आप बहुत ही अच्छे से समझ सकते हो कि कैनन को कैसे यूज करना है, उसके पीछे की मैथमेटिक्स या फिर जो भी समझना हो कैसे उसको इंप्लीमेंट करना है पाइथन में या फिर आर में, जो भी हो, ये आराम से यहाँ से देख सकते हो। सब कुछ आपको समझाया गया है, यहाँ पे आप विजुअलाइज करके मैथमेटिक्स वगैरह सब कुछ बताया गया है। तो यहाँ पे आपको वीडियो देखने की कोई जरूरत नहीं है यार, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि नोटबुक से मैं बहुत कुछ समझ जाता हूँ और बहुत ईजिली और बहुत कम टाइम में। तो नोटबुक का ये फीचर आप जरूर से यूज कर लेना, ये बहुत ही अच्छा होता है और बहुत ही ईजी होता है। यहाँ से कोई भी मॉडल आपको machine learning का एल्गोरिदम सर्च करना हो, यहाँ से सर्च करो, उसका नोटबुक पढ़ो, आराम से समझ जाओगे। और ये होता है जो नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है वो है डिस्कशन का। यहाँ पे आप डिस्कशन कर सकते हो। आपके पास कोई भी क्वेश्चन है, लेट सपोज आप कोई कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर रहे हो या फिर आप कोई भी आ, कोई भी जैसा कोई कोर्स कर रहे हो या फिर कुछ भी यहाँ पे कर रहे हो, यहाँ पे आप क्वेश्चंस पूछ सकते हो। यहाँ पे क्वेश्चन पूछ के आप या फिर कोई किसी का क्वेश्चन हो, डिस्कशन हो, उसमें आंसर कर सकते हो। तो ये डिपेंड करता है आप कितना ज्यादा एक्सप्लोर करना चाहते हो इस प्लेटफॉर्म को। उसके बाद हम बात करते हैं कोर्सेज के बारे में, यहाँ पे कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं। तो यार यहाँ पे बहुत ही अच्छे अच्छे कोर्सेज अभी लॉन्च किए गए हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हो, मैंने अभी स्टार्ट किया था देखना कि ये जो मैक्रो एक तरीके से छोटे-छोटे कोर्सेज हैं, जैसे हर एक टॉपिक के लिए छोटा-छोटा कोर्सेज बनाया, माइक्रो कोर्सेज। इन कोर्सेज को आप करके बहुत ही अच्छे से हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस ले सकते हो। साथ में आपको इसका सर्टिफिकेट भी मिलने वाला है और ये जो कोर्सेज बिल्कुल फ्री में है, तो आपके लिए इससे बेस्ट ऑप्शन क्या हो सकता है। यहाँ पे आपको पाइथन से रिलेटेड, और मैं बता दूं यार kaggle एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे data science से रिलेटेड जो भी चीजें होती है, अगर एक लाइन भी data science से रिलेटेड यहाँ पे लिखा होगा तो उसकी ऑथेंटिसिटी बहुत ज्यादा होती है। यहाँ से आप कुछ भी पढ़ते हो उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा होने वाली है, क्योंकि ये जो data science के लिए प्लेटफॉर्म है दी बेस्ट प्लेटफॉर्म है ऑल ओवर द वर्ल्ड. तो यहाँ पे देख सकते हो पाइथन से रिलेटेड कोर्सेज हैं, machine learning से रिलेटेड कोर्सेज हैं, intermediate machine learning, data visualisation, pandas, फिर फीचर इंजीनियरिंग आप जानते ही हो, फिर deep learning, एसक्यूएल के बारे में कोर्सेज हैं। मतलब अगर आपको डेटा साइंटिस्ट बनना है तो इन कोर्सेज को आपको करना ही पड़ेगा, क्योंकि जो भी कोर्सेज हैं डेटा साइंटिस्ट के लिए ही बने हैं। Geo spatial analysis, micro challenges, machine learning, फिर natural language processing, then at the last है intro to game AI and reinforcement learning. तो ये सारे बहुत अच्छे अच्छे दिए गए हैं, मतलब कि आप यहाँ से सब कुछ सीख सकते हो बिल्कुल फ्री में। तो मैं आपको रिकमेंड क्या करना चाहूंगा, अगर आप बिगिनर हो तो आप कॉम्पिटिटिव में मत जाओ, आप डेटा पे मत जाओ, आप नोटबुक्स पढ़ो और कोर्सेज करो, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आपके लिए। उसके बाद हम बात करते हैं जॉब्स के बारे में। तो यहाँ से देख सकते हो, यहाँ पे जो भी जॉब्स वगैरह हैं आप यहाँ से सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। यहाँ पे क्या है कि जो कॉम्पिटिशन्स होते हैं उसमें आप पार्टिसिपेट करके अच्छा परफॉर्म करते हो तो वहां से भी जॉब लग सकती है, या फिर यहाँ से भी आप जॉब्स वगैरह देख सकते हो। उसके बाद देख सकते हो ये सारे ओपन जॉब्स हैं, मतलब यहाँ पे हायरिंग चल रही है, तो ये आप और एक्सप्लोर कर सकते हो। उसके बाद हम यूजर रेटिंग्स के बारे में भी देख सकते हैं, यूजर रैंकिंग के बारे में देख सकते हैं, मतलब कौन यूजर ज्यादा इस पे परफॉर्म कर रहा है, कौन ज्यादा मतलब कह सकते हो कि मान लो कौन ज़्यादा कर्नल्स क्रिएट कर रहे हैं, कौन ज़्यादा डिस्कशन फोरम में ज़्यादा पार्टिसिपेट कर रहे हैं, या फिर ग्रैंड मास्टर्स वगैरह हर एक जैसे कंपटीशंस में भी ग्रैंड मास्टर बनते हैं, डेटा सेट्स में भी ग्रैंड मास्टर बनते हैं, नोटबुक्स, डिस्कशन, हर कुछ में जितना आप परफॉर्मेंस ज़्यादा करोगे उसमें आप ग्रैंड मास्टर बन सकते हो। तो हमारे इंडिया के एक अभिषेक ठाकुर हैं, उनको अगर आप सर्च करते हो तो वो सब में ग्रैंड मास्टर हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर आप देखते हो, जैसे ऊपर दिया था competition, data set, notebook, discussion, यार पहले यूजर हैं kaggle के जिनको हर एक वे में, जैसे देख सकते हो यहाँ पे कंपटीशन में भी ग्रैंड मास्टर हैं, डेटा सेट में भी ग्रैंड मास्टर, नोटबुक्स में भी ग्रैंड मास्टर, डिस्कशन में भी ग्रैंड मास्टर। ये बहुत ज़्यादा यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं, बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं kaggle पे, और ये डेटा साइंटिस्ट भी हैं। तो आप समझ सकते हो कि यहाँ पे आप अच्छे से वर्क करते हो, अच्छे से सब कुछ फॉलो करते हो, सीखते हो, बहुत ही अच्छा आप एक डेटा साइंटिस्ट बन सकते हो। तो यार अगर आपको डेटा साइंटिस्ट बनना है तो मैं तो रिकमेंड करूंगा आप kaggle को बहुत ही अच्छे से यूज करो, जो कुछ भी आपको सीखना है यहीं से सीखो। और एट द लास्ट एक मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लोग को मैं चीज बताना चाहूंगा कि अगर आप डेटा साइंटिस्ट बनना चाहते हो तो don't go after the certificate. Certificates की कोई वैल्यू नहीं होती है। अगर आपके पास स्किल्स हैं तो आप बहुत ही अच्छा जॉब पा सकते हो, बहुत ही अच्छे कंपनी में जॉब ले सकते हो। लेकिन अगर आपके पास बहुत सारे सर्टिफिकेट्स हैं, आपको कुछ नहीं आता है, तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है। तो गाइज आई होप आपको kaggle के बारे में सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपके इसके बाद भी कोई डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट करके बताओ, होपफुली मैं सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो जल्दी जल्दी यार सब्सक्राइब कर दो, तो 25,000 सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं। तो गाइज मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, have a good day, stay home, stay safe and keep learning.